Hello everyone, welcome back to home tutor. आज की वीडियो में हम करने वाले हैं कक्षा आठ के sanskrit विषय के द्वितीय पाठ का अभ्यास कार्य। पाठ का अध्ययन हमने कर लिया है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, नहीं देखा है तो वीडियो को देख लीजिएगा। जब आप पाठ को अच्छे से समझ लेंगे उसके बाद अभ्यास कार्य को समझने में और करने में आपको आसानी होगी। तो अभ्यास कार्य में सबसे पहला प्रश्न है उच्चारणम कुरुत। यहाँ पर हमें कुछ शब्द दिए गए हैं जिनका कि शुद्ध रूप से उच्चारण करना है। पहला शब्द है कस्मिंचित क्षुधा आर्तः सिंह पद पद्धति विचिन्त्य एतद् श्रुत्वा समाहवानम साधुविदम भय संत्रस्त मनसाम प्रतिध्वनि। तो इस प्रकार से इनके उच्चारण का अभ्यास करेंगे। प्रश्न नंबर दो है एक पदेन उत्तरम लिखत। एक पद में उत्तर लिखिए। यहाँ पर हमें कुछ प्रश्न दिए गए हैं जिनका उत्तर हमें एक पद में लिखना है। पहला प्रश्न है सिंहस्य नाम किम, शेर का क्या नाम था? यहाँ पर उत्तर हो जाएगा खरनखरः। गुहायाः स्वामी कः आसीत, गुफा का स्वामी कौन था? उत्तर है दधिपुक्षः। सिंहः कस्मिन् समये गुहायाः समीपे आगतः, शेर किस समय गुफा के समीप आया? उत्तर है सूर्यास्त समये। हस्तपादादिकाः क्रियाः केषां न प्रवर्तन्ते, हाथ पैर आदि से संबंधित क्रियाएं किसकी कार्य नहीं करती? उत्तर है भय संत्रस्त मनसाम, यानी कि भय से डरे हुए मन वालों की। गुहा केन प्रतिध्वनिता, गुफा किससे गूंज उठी? उत्तर है सिंहस्य उच्च गर्जनेन, शेर के उच्च गर्जन से या ऊंची दहाड़ से। प्रश्न नंबर तीन है पूर्ण वाक्येन उत्तरत, पूर्ण वाक्य में उत्तर दीजिए। यहाँ पर हमें कुछ प्रश्न दिए गए हैं, इनका उत्तर हमें पूर्ण वाक्य में देना है। पहला प्रश्न है खरनखरः कुत्र प्रतिवसति स्म, खरनखरः कहाँ रहता था? तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा खरनखरः कस्मिंचित् वने प्रतिवसति स्म, खरनखर किसी वन में रहता था। अगला है महतीम गुहाम दृष्ट्वा सिंहः किम अचिंतयत, बड़ी गुफा को देखकर शेर क्या सोचा? तो यहाँ पर उत्तर होगा महतीम गुहाम दृष्ट्वा सिंहः अचिंतयत नूनम एतस्यां गुहायां रात्रौ कोऽपि जीवः आगच्छति अतः अत्रैव निगूढ़ो भूत्वा तिष्ठामि इति। बड़ी गुफा को देखकर शेर सोचा कि अवश्य ही इस गुफा में रात को कोई जीव आता है, इसलिए यहाँ छुपकर बैठ जाता हूँ। अगला प्रश्न है, शृगालः किम अचिंतयत? गीदड़ क्या सोचा? उत्तर है, शृगालः अचिंतयत अहो विनष्टो अस्मि, नूनम अस्मिन् बिले सिंहः अस्तीति तर्कयामि, तत् किम करवाणि। गीदड़ सोचता है कि अरे मैं तो मर गया, अवश्य ही इस गुफा में कोई शेर है। सोचता है कि तब क्या करूं। अगला प्रश्न है, शृगालः कुत्र पलायितः? गीदड़ कहाँ भाग गया? उत्तर है, शृगालः दूरम पलायितः, गीदड़ दूर भाग गया। अगला प्रश्न है, गुहा समीप आगत्य शृगालः किम पश्यति? गुफा के समीप आकर गीदड़ क्या देखता है? उत्तर है, गुहा समीप आगत्य शृगालः पश्यति तावत् सिंह पद पद्धतिः गुहायां प्रविष्टा दृश्यते न च बहिरागता। गुफा के समीप आकर गीदड़ जहां तक देखता है वहां तक शेरों के पैर के निशान गुफा के अंदर जाते हुए दिखाई देते हैं, बाहर आते हुए नहीं। अगला प्रश्न है, कः शोभते? कौन सुशोभित होता है या कौन सुखी रहता है? उत्तर हो जाएगा, यह अनागतम कुरुते सह शोभते। जो आने वाले दुख का निवारण करता है वह शोभित होता है या सुखी रहता है। प्रश्न नंबर चार है, रेखांकित पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणं कुरुत। रेखांकित पदों के आधार पर प्रश्न का निर्माण करें। यहाँ पर हमें जो वाक्य दिए गए हैं इसमें रेखांकित पदों की जगह पर प्रश्नवाचक शब्दों को लिखना है और प्रश्न का निर्माण करना है। पहला है, क्षुधा आर्तः सिंहः कुत्रापि आहारम न प्राप्तवान। भूख से व्याकुल शेर कहीं भी भोजन ना प्राप्त कर सका। तो यहाँ पर रेखांकित किया गया है क्षुधा आर्तः को, इसकी जगह पर हो जाएगा कीदृशः। कीदृशः सिंहः कुत्रापि आहारम न प्राप्तवान। किस प्रकार का शेर कहीं भी भोजन प्राप्त ना कर सका। अगला है, दधिपुक्षः नाम शृगालः गुहायाः स्वामी आसीत्। दधिपुक्ष नाम का गीदड़ गुफा का स्वामी था। तो यहाँ पर जब हम प्रश्न बनाएंगे तो दधिपुक्षा को रेखांकित किया गया है, इसकी जगह पर हो जाएगा किम। किम नाम शृगालः गुहायाः स्वामी आसीत्। किस नाम का गीदड़ गुफा का स्वामी था।
अगला है, एषा गुहा स्वामिनः सदा आह्वानं करोति। यह गुफा स्वामी का हमेशा आवाहन करती है या पुकारती है। यहाँ पर रेखांकित किया गया है स्वामिनः को। तो जब हम इसका प्रश्न बनाएंगे ये हो जाएगा कि यह गुफा किसको सदा पुकारती है, तो यहाँ पर हो जाएगा कस्य। एषा गुहा कस्य सदा आह्वानं करोति। फिर है भय संत्र अस्त मनसाम हस्तपदातिकाः क्रिया ना प्रवर्तन्ते। भय से डरे हुए लोगों की हाथ पैर से संबंधित क्रियाएं काम नहीं करती। प्रश्न बनाएंगे तो हो जाएगा कि भय से डरे हुए लोगों की किस प्रकार की क्रियाएं काम नहीं करती, तो यहाँ पर हो जाएगा कीदृशाः। भय संत्रस्त मनसाम कीदृशः क्रियाः न प्रवर्तन्ते। अगला है आह्वानेन शृगालः बिले प्रविश्य सिंहस्य भोज्यम भविष्यत्। पुकारने से गीदड़ गुफा के अंदर प्रवेश करके शेर का भोजन बनेगा। तो पुकारने से गीदड़ किसमें प्रवेश करके शेर का भोजन बनेगा? यहाँ पर बिले को रेखांकित किया गया है, इसकी जगह पर हो जाएगा कस्मिन। आह्वानेन शृगालः कस्मिन प्रविश्य सिंहस्य भोज्यम भविष्यति। प्रश्न संख्या पाँच है, घटनाक्रम अनुसारम वाक्यानि लिखत। यहाँ पर हमें जो वाक्य दिए गए हैं इन्हें घटनाक्रम के अनुसार लिखना है, यानी कहानी में पहले कौन सी घटना घटी थी उस क्रम में हमें इन वाक्यों को लगाना है। तो सबसे पहले क्या हुआ था? परिभ्रमण सिंह क्षुधा आर्तो जाता, घूमता हुआ शेर भूख से व्याकुल था। तो ये हो जाएगा हमारा नंबर एक पर। इसके बाद क्या हुआ था? सिंह एकाम महतीम गुहाम अपश्यत, शेर ने एक बड़ी गुफा देखी। इसके बाद क्या हुआ था? गुहा याह स्वामी दधिपुक्षः नाम शृगालः समागच्छत। गुफा का स्वामी दधिपुक्ष नाम का गीदड़ आया। फिर हो जाएगा गुहायाम को अपि अस्ति इति शृगालस्य विचारः। गुफा में कोई है ऐसा गीदड़ ने सोचा। फिर हो जाएगा दूरस्थ शृगालः रवम कर्तुम आरब्धः। दूर जाकर गीदड़ आवाज करना आरंभ किया। इसके बाद हो जाएगा सिंहः शृगालस्य आह्वानं करोत्। शेर ने गीदड़ का आवाहन किया।
और यहाँ पर अंत में हो जाएगा दूरम पलायमानः शृगालः श्लोकम पठत। दूर भागता हुआ गीदड़ श्लोक पढ़ा। छठवां प्रश्न है, यथा निर्देशम उत्तरत। निर्देश के अनुसार उत्तर दीजिए। एकाम महतीम गुहाम दृष्ट्वा सः अचिन्तयत्। अस्मिन् वाक्ये कति विशेषण पदानि संख्याया सह पदानि अपि लिखत। तो यहाँ पर हमें ये एक वाक्य दिया गया है और पूछ रहे हैं कि इस वाक्य में कितने विशेषण पद हैं, संख्या के साथ लिखिए। उत्तर है, अस्मिन् वाक्ये द्वे विशेषण पदे स्तः एकाम और दूसरा है महतीम, महतीम यानी कि बड़ी। अगला है तद अहम अस्य आह्वानम करोमि, तब मैं इसका आवाहन करूंगा। अत्र अहम इति पदम कस्मै प्रयुक्तम। इस वाक्य में अहम पद ये किसके लिए प्रयोग किया गया है? तो ये प्रयोग किया गया है शेर के लिए। यहाँ पर हो जाएगा सिंहाय। यदि त्वं माम न आह्वयसि अस्मिन् वाक्ये कर्तृपदम किम। यदि तुम मुझे नहीं पुकारोगी, इस वाक्य में कर्ता पद क्या है? तो इस वाक्य में कर्ता पद हो जाएगा त्वम। अगला है सिंह पद पद्धति गुहायाम प्रविष्टा दृश्यते। शेर के पैरों के निशान गुफा में प्रवेश करते हुए दिखाई देते हैं। इस वाक्य में क्रियापद क्या है? तो यहाँ पर हो जाएगा दृश्यते। अगला है वने अत्र संस्थस्य समागता जरा। यहाँ वन में रहते हुए बुढ़ापा आ गया। अस्मिन् वाक्ये अव्यय पदम किम। इस वाक्य में अव्यय पद क्या है? उत्तर होगा अत्र। अंतिम प्रश्न है मंजूषातः अव्यय पदानि चित्वा रिक्तस्थानानि पूरयत। यहाँ पर हमें उचित अव्यय पद चुनकर लिखना है और इसे पूरा करना है। तो यहाँ देखिए विकल्प के रूप में अव्यय पद दिए गए हैं। एकस्मिन् वने व्याधः जालम विस्तीर्य स्थितः। एक वन में शिकारी जाल बिछाकर खड़ा हो गया। तो यहाँ पर हो जाएगा कश्चन और यहाँ पर हो जाएगा दूरे। एक वन में कोई शिकारी जाल बिछाकर दूर खड़ा हो गया। क्रमशः आकाशात सा परिवारः कपोतराजः आगच्छत्। इसके बाद आकाश से परिवार के साथ कबूतरों का राजा आया। कहाँ आया? यहाँ पर हो जाएगा नीचे ही, यानी कि नीचे आया। कपोताः तंडुलान अपश्यन तेषाम लोभो जाता। तो यहाँ पर हो जाएगा यदा, जब कबूतरों ने चावल को देखा। फिर यहाँ पर हो जाएगा तदा, यानी कि तब वे लालच में पड़ गए। या परम राजा सहमता ना आसीत, लेकिन राजा सहमत नहीं था। तस्य युक्ति आसीत, उसने सोचा। यहाँ पर हो जाएगा यदि, यानी कि अगर, अगर वन में कोई मनुष्य नहीं है। फिर यहाँ पर हो जाएगा तरही, यानी कि तब। कुत्र तंडुलाम संभवः, तब चावल कैसे संभव हैं। फिर है राज्ञः उपदेशम अस्वीकृत्य कपोताः तंडुलान खादितुं प्रवृत्ताः जाले निपतिताः। तो यहाँ पर हो जाएगा परम, परम यानी कि लेकिन, राजा के उपदेश को ना मानकर कबूतर चावल खाने के लिए उतरे। यहाँ पर हो जाएगा च, यानी कि और, जाल में फंस गए। अतः उक्तम विदधीत ना क्रियाम, तो यहाँ पर हो जाएगा सहसा। सहसा का अर्थ होता है अचानक। अतः सही कहा गया है कि अचानक कोई भी क्रिया नहीं करनी चाहिए। ये था आज का अभ्यास कार्य। होपफुल कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। इस अभ्यास से संबंधित अगर आपके कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। साथ में चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.